भाजपन ने 36 गड़ में खाली हो रहे है राजसब की एक सीट के लिए राजा देवेंद्र प्रताप सिंग को उम्मीद्वार के रूप में नामित किया गया है। इस ने नय के बाद न्यूज एजेंसी एनाई से हुई बादचीत में राजा देवेंद्र प्रताप ने कहा कि इस फैसले ने मुझे आश्चरियम में डाल दिया है। देना चाहता हूँ। राजा देवेंद्र प्रताप सिंग ने आगे कहा सवभाग गहे कि मुझे पीए मोधी के नेत्रित तुमें काम करने का अफसर मिलेगा। राजसभा सदस्य के रूप में मैं राइगर के विकास के लिए प्रयास करूँगा। बतादे की रविवार को भाजपने 36 गड़ में आगामी राजसभा चुनाव के लिए राजा देवेंद्र प्रताप सिंग को अपना उम्मीद्वार घोशित किया है। 36 गड़ से मौझूदा राजसभा सांसत सरोज पांडे का कार्यकाल अप्रेल में समाप्त होने वाला है। चुनाव आयोग ने 36 गड़ सही 15 राजियों के लिए राजसभा चुनाव 27 फरवरी को निर्धारित किया है। और आपको हमारी वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। और हमारी यूटूब चैनल आई बेसी 24 मैदानी को सब्सक्राइब करना ना भूले। झाल के लाजनी के लिए बेसी यूले इसानी को सब्सक्राइब करना धर दो आए झाल को सब्सक्राइब घटने को सीर्थू और लाजस्टाइब करना भारी यूटूब यूटूब यूशूब